हेलो गाइस तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे अंदर गर्भ क्यों नहीं ठहरता, उसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो मेरे पति आपको समझाएंगे कि हमारे अंदर गर्भ क्यों नहीं ठहरता।
सो हाय गाइस, देखिए जो भी चीज़ें थी मेरी पत्नी ने आपको बता दी है और बाकी आप वीडियो को टाइटल और थंबनेल देखकर भी समझ चुके होंगे कि आज के इस वीडियो में हम किस टॉपिक पर नॉर्मली बात करने वाले हैं। देखिए गाइस, हमारा जो नॉर्मली चैनल है, ये चैनल उन लोगों की मदद करने के लिए है जो काफ़ी लंबे टाइम से परेशान हैं, काफ़ी लंबे टाइम से उनकी शादी हो चुकी है लेकिन वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि गाइस प्रेग्नेंट ना होने के कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। आज तक हमने बताए हैं कि आप कैसे प्रेग्नेंट हो सकती हैं, लेकिन आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि आप प्रेग्नेंट क्यों नहीं हो पा रही हैं। देखिए गाइस, आपने अगर सुना हो अक्सर, अगर आपको मोटापा ज़्यादा है या फिर बहुत ही कम है तो आपको दोनों केसेस में प्रॉब्लम आने वाली है। अगर ये चीज़ नॉर्मल है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इससे प्रॉब्लम क्या आती है वो थोड़ा समझ लीजिए। देखिए, अगर आप बिल्कुल कमज़ोर हैं, दुबले पतले हैं, तो आपके जो अंडे हैं, जो आपके जो एग है, वो अच्छे से डेवलप यानी अगले अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। और जब तक एक महिला का एग अच्छे से नहीं बन पाएगा तब तक वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। तो इसे तो आप समझ चुके होंगे। सो गाइस, दूसरा टॉपिक ये है कि कुछ महिलाएं क्या होती हैं कि जैसे नया नया शादी हुआ वो नहीं चाहती कि उनको बच्चा हो, और इसी चीज़ को देखते हुए वो गर्भ निरोधक गोलियां खाना स्टार्ट कर देती हैं ताकि बच्चा ना रहे। और यही चीज़ आगे जाके नुकसान देती है जब आप प्लानिंग करते हैं बच्चे के लिए। और गाइस, इसी के साथ साथ एक और बहुत बड़ा मोस्ट टॉपिक है बढ़ती उम्र। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी ऐसे ही आपका शरीर कमज़ोर होगा, सारे ऑर्गन्स कमज़ोर हो जाएंगे। जैसे कि बच्चेदानी है वो कमज़ोर हो जाएगी, एग अच्छे से नहीं बन पाएंगे, आपके हस्बैंड को भी प्रॉब्लम होने लग जाएंगी बहुत सारी। वो आप समझ चुके होंगे, वे बताने की मुझे बात ज़रूरी नहीं है क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को हम खोल कर भी नहीं बता सकते यूट्यूब पर। अगर यूट्यूब पर इस बार हमने कुछ ऐसा बताया तो हमें लग जाती है स्ट्राइक, और एक तो ऑलरेडी एक स्ट्राइक लगी पड़ी है, और अगर दूसरी लग गई ना तो 15-20 दिन के लिए वीडियो हटानी पड़ेंगी हमें, तो इसलिए खुलकर भी बात नहीं कर सकते। सो गाइस देखिए, साथ साथ जाते जाते एक टिप्स देके जाता हूँ। अगर आप काफ़ी लंबे टाइम से परेशान हैं, प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं, दवाई गोली खूब करवा लिए, सारे टिप्स एंड ट्रिक लगा लिए हैं, तो गाइस हमारे पास एक देसी दवाई है, अगर आप उसे इस्तेमाल करोगे तो 30 दिन में प्रेग्नेंट आप हो जाओगे। सो गाइस, अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहते हैं, वाकई में आप प्रेग्नेंट होने के लिए इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ जो व्हाट्सएप पर आपका नंबर स्क्रीन पर मिल रहा है आप उस पर कांटेक्ट करके उस दवाई को मंगा सकते हैं। 30 दिन की दवाई होती है, उसमें प्रेगनेंसी रुक जाती है। I hope guys आप समझ पाए होंगे। और ये बातें हम हवा में नहीं कर रहे क्योंकि हमारे भी एक बेबी है जो कि समथिंग आप वैसे तो शॉर्ट वीडियो देखते होगे ना आप, शॉर्ट वीडियो में जितने भी है वो हमारे बेबी की ही वीडियोज़ हैं और अभी वो 2 महीने का है ऑलरेडी। तो गाइस ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care.